देश भर में सोयाबीन की आवक पिछले दिनों की तुलना में कुछ सुधरी है, लेकिन अभी भी सोयाबीन की आवक जैसी होनी चाहिए वैसी नहीं है। शुक्रवार को देश में सोयाबीन की कुल आवक 6 लाख बोरी के करीब दर्ज की गई। मध्य प्रदेश में आवक 3,20,000 बोरी की रही। कम आवक के कारण प्लांटों को सोयाबीन ऊंचे दामों पर मिलने के बावजूद पर्याप्त मात्रा में सोयाबीन नहीं मिलने से वो अपनी पूरी क्षमता से नहीं चल पा रहे, जिससे लागत ऊंची बैठ रही है। मध्य प्रदेश में अभी तक सोया की आवक पिछले साल की समान अवधि की तुलना में 40% तक कमजोर है। दरअसल मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र और राजस्थान में भारी बेमौसम बरसात से कटाई में खासी देरी हो चुकी है और वहीं सोयाबीन को कुछ नुकसान भी पहुंचा है और कीटों के हमले का खतरा भी बढ़ गया है। आगामी सप्ताह में भारत के बाजार में सोयाबीन की आवक और तेजी मंदी वैश्विक संकेतों पर निर्भर रहेगी। फिलहाल सोयाबीन तेल के में त्योहारी मांग का दबाव बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है, जो इस महीने के अंत तक बना रहेगा। इसके चलते सोया तेल के वर्तमान दामों में ज्यादा मंदी फिलहाल नजर नहीं आ रही। वहीं आपको बता दें कि हफ्ते के आखिरी कारोबारी दिन शुक्रवार को सोया तेल इंदौर 1270 से 75 रुपए प्रति 10 किलो तक मजबूत रहा। वहीं सीबोर्ड सोया तेल चीन के बाजार और केएलसी के में एक बार फिर से मजबूती देखने को मिली है। ऐसे में बाजार जानकार मानकर चल रहे हैं कि खाद्य तेलों में त्योहारी सीजन के चलते तेजी बनी रह सकती है। Bureau report, Market Times TV.